भारत में MAHATMA GANDHI को राष्ट्रपिता कहकर बुलाया जाता है। इतना ही नहीं, यहाँ तो कई कई घरों में Gandhi जी को भगवान के तौर पर भी पूजा जाता है। पर चाहे एक वक्त देश का एक एक नागरिक Gandhi जी का अनुयायी रहा हो, पर तब भी कुछ लोगों के नाम सामने आते हैं जिनको Gandhi जी के प्रखर विरोधी के तौर पर देखा गया। उन नामों में एक नाम Baba saheb BHIM RAO AMBEDKAR का भी है। हालांकि हम इस बारे में कुछ स्पष्ट नहीं कह सकते, बल्कि ऐसे कई कई मौके आए जब साबित हुआ कि दोनों में विरोध है। Ambedkar अपनी बातें दबी जुबान से कहने के लिए नहीं, बल्कि बहुत ही बुलंद तरीके से आवाज उठाने, बगावत करने के लिए पूरी दुनिया में फेमस हुए, पूरी दुनिया उनको जानती है। तो यहाँ पर सवाल ये उठता है कि क्या सच में Gandhi जी के विरोधी थे Baba saheb? मुख्य धारा के बहुत ही जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल पार्टीज थीं, उनकी कथित तौर पर जो उदासीनता जाति व्यवस्था के उन्मूलन को लेकर थी, उनकी Baba saheb BHIM RAO AMBEDKAR ने तीखी आलोचना की, चाहे आज़ादी से पहले की बात हो या फिर आज़ादी के बाद की बात हो। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसके साथ ही मोहनदास करमचंद Gandhi की कई बार डॉक्टर BHIM RAO AMBEDKAR ने खुले तौर पर खुलेआम आलोचना की। उन पर अस्पृश्य समुदाय को उन्होंने एक करुणा की वस्तु के तौर पर पेश किया, ऐसा आरोप लगाते रहे। असल में अछूत समझे जाने वाले लोगों को MAHATMA GANDHI जो थे हरिजन कहकर बुलाते थे और ऐसा करने के लिए कभी भी BHIM RAO AMBEDKAR सहमत नहीं रहे। अपने अनुयायियों को उन्होंने Gandhi जी की हरिजन बस्तियां छोड़कर शहरों में जाने और शिक्षा पाने के लिए बहुत इंस्पायर किया, बहुत आगे बढ़ने के लिए बहुत उपदेश दिए, संदेश दिए। जब हरिजन की बात आ ही गई है तो आपको ये बता देते हैं कि हरिजन आंदोलन करते हुए MAHATMA GANDHI ने 21 दिन तक उपवास रखा। 1933 में Gandhi जी ने 21 दिन का उपवास रखा ताकि आत्मशुद्धि हो सके और हरिजन आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने एक साल का अभियान भी शुरू किया था। टाइम ड्यूरेशन एक साल का था। उपवास के वक्त Gandhi जी ने एक बात कही थी कि या तो छुआछूत को जड़ से खत्म करो या फिर अपने बीच से मुझे हटा दो। ये मेरी अंतरात्मा की पुकार है और चेतना का निर्देश है। हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का भी Gandhi जी ने प्रकाशन करवाया। उन्हें एमसी राजा जैसे हरिजनों का सपोर्ट भी मिला। हरिजन के लिए जगहों के आरक्षण के साथ उन्होंने एक ही निर्वाचक मंडल के होने की इच्छा जताई, पर इस नेतृत्व को अगर किसी ने नहीं स्वीकारा तो वो कोई और नहीं बल्कि दलित नेता BHIM RAO AMBEDKAR ही थे। उन्होंने ऐसी प्रणाली को मानने से साफ इनकार किया जिसमें दलितों को हिंदू तो माना जाता था, पर उनका अस्पृश्य, उनको अस्पृश्य माना जाता था, यानी कि उनको अछूत माना जाता था। खैर, इस सेगमेंट में इतना ही। आप हमारे साथ बने रहिए।